भारत द्वारा अग्नि पाँच मिसाइल के लगभग आठ सफल परीक्षणों के बाद ऐसी संभावना जताई जा रही है कि भारत ने अग्नि सिक्स पर लगभग काम करना शुरू कर दिया है। भारत की अग्नि सिक्स मिसाइल परियोजना अब तक की सबसे बहुप्रतीक्षित परियोजना में से है। 19 अप्रैल 2012 को अग्नि पाँच के पहले परीक्षण के बाद डीआरडीओ के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर विजय कुमार सारस्वत ने बहुत स्पष्ट रूप से कहा था कि भारत का अग्नि मिसाइल कार्यक्रम को ख़त्म करने का कोई इरादा नहीं है। अग्नि सीरीज की मिसाइलों का निर्माण कार्य जारी रहेगा। गौरतलब है कि आने वाले वर्षों में अग्नि पाँच के सफल परीक्षण के बाद भारत ने अग्नि सिक्स पर काम करना शुरू कर दिया है। भौतिकी का एक बुनियादी नियम यह है कि गुरुत्वाकर्षण और संवेग के कारण एक वारहेड के वजन और एक मिसाइल की सीमा के बीच व्युत्क्रम संबंध होता है। यदि भारी भार के लिए अग्नि पाँच के एक ही रॉकेट बूस्टर का उपयोग करके जहां पर 500 किलोग्राम का वारहेड कम कर दिया जाए तो मिसाइल की मारक क्षमता 10,000 किलोमीटर तक बढ़ाई जा सकती है। तो इस सिद्धांत के अनुसार अग्नि पाँच पहले से ही 10,000 किलोमीटर श्रेणी का आईसीबीएम है। हालांकि कम शक्तिशाली वारहेड के साथ इसे आराम से आठ दस हज़ार किलोमीटर की रेंज हासिल की जा सकती है और यह भारत के परमाणु निवारण में प्रमुख कार्यक्रमों में से एक रहेगा। जैसे अग्नि सिक्स के तीन टन परमाणु पेलोड के साथ छः हज़ार किलोमीटर और आठ हज़ार किलोमीटर के बीच की सीमा और डेढ़ टन हल्के पैकेज के हल्के हथियार के साथ दस हज़ार किलोमीटर और बारह हज़ार किलोमीटर के बीच की मारक क्षमता हासिल की जा सकती है। अग्नि सिक्स की मार्गदर्शन प्रणाली में रिंग लेजर जायरोस्कोप के साथ नेविगेशन प्रणाली को शामिल किया जाने की उम्मीद है। अग्नि सिक्स को एक ठोस ईंधन वाला मल्टी स्टेज आईसीबीएम माना जाता है, जो एमआईआरवी कॉन्फ़िगरेशन में 10 परमाणु थर्मोन्यूक्लियर वारहेड तक ले जाने में सक्षम है। रॉकेट में सबसे खतरनाक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को हराने के लिए और इसके रडार को चकमा देने के लिए इसमें एमआईआरवी टेक्नोलॉजी के का इस्तेमाल किए जाने की संभावना है। जैसा कि भारत ने कथित तौर पर double stage thermonuclear fusion device और सिंगल स्टेज बूस्टेड फिशन बमों का एक घातक शस्त्रागार अपने बेड़े में विकसित किया है। प्रत्येक एमआईआरवी वारहेड में 250 किलोटन तक के विस्फोटक क्षमता ले जाने की हो, होगी। इस प्रकार यह पूरे अंत क्षेत्र में नष्ट करने और लाखों करोड़ों लोगों को नष्ट करने में सक्षम होगा। एक ही बार लॉन्च करने में यह सत्तर टन का वो सकल वजन होने के कारण अग्नि सिक्स को दस हज़ार किलोमीटर की दूरी तय करने में लगभग कोई दिक्कत नहीं होगी। और इसमें ऐसी क्षमता है कि भारत को जो सैन्य उपग्रह हैं, वो पृथ्वी की कक्षा में लॉन्च करने में यह मदद करेगा। इस प्रकार इसकी फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बम्बार्डमेंट सिस्टम क्षमता को भी इसमें इसको माना जाएगा। भरत कर्नाड, ब्रह्मा चेलानी और राकेश कृष्णन सिन्हा जैसे प्रसिद्ध रणनीतिज्ञ विशेषज्ञों ने अतीत में बार बार तर्क दिया है कि भारत को निकट भविष्य में एक विश्वसनीय आईसीबीएम बल के साथ एक वैश्विक क्षमता को विकसित करनी चाहिए। यह भारत के लिए दस हज़ार प्लस किलोमीटर की सीमा के साथ वास्तविक आईसीबीएम विकसित करने का सही समय है। अग्नि सिक्स परियोजना को विकास के लिए तुरंत मंजूरी दी जानी चाहिए। किसी देश द्वारा सामना किए जाने वाले भू राजनीतिक दबाव हमेशा एक राष्ट्र की इच्छा और उसकी रणनीतिक दृष्टि के परिणाम होते हैं। सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च में रिसर्च प्रोफेसर और लोकप्रिय राष्ट्रीय सुरक्षा विशेषज्ञ भरत कर्नाड कहते हैं, मौजूदा केंद्र सरकार को ऐसे दबावों को सामना करने के लिए तैयार रहना चाहिए और जिसके बिना भारत कभी भी कभी भी एक महान और बड़ी शक्ति बनने की आकांक्षा नहीं रख सकता है। अग्नि पाँच और अग्नि छः मिसाइलों से युक्त एक बड़ा आईसीबीएम बल सामरिक स्तर के युद्ध क्षेत्र में देश के लिए एक मजबूत सुरक्षा कवच सुनिश्चित करेगा और भविष्य के संघर्षों के दौरान बड़ी शक्तियों को भारत विरोधी गतिविधियों में भाग लेने से रोकने का काम करेगा, एक डिटरेंस का काम करेगा। जब यूपीए फर्स्ट और यूपीए टू की सरकारों को कई नीति निर्माताओं द्वारा शांतिवादी माना जाता था, NDA तीन सरकार के लिए अग्नि सिक्स कार्यक्रम को तेजी से मंजूरी देकर और परीक्षण लॉन्च करके अपनी राजनीतिक इच्छा शक्ति साबित करने का सही समय है। आने वाले वर्षों में पहला प्रोटोटाइप इस प्रकार संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन जैसी सैन्य महाशक्तियों के लीग में भारत को आगे बढ़ा देगा। ऐसी क्षमता भारत को वैश्विक उच्च पटल पर जबरदस्त कूटनीतिक लाभ प्रदान करेगी। भारत अग्नि सिक्स का परीक्षण, जिसकी रेंज 6000 किलोमीटर से अधिक होने वाली, पूर्ण चतुराई के साथ करना चाहिए ताकि इसके पूर्ण श्रेष्ठ श्रेणी परीक्षण पश्चिमी मीडिया के हलकों में ज़्यादा तूफान ना लाए। परीक्षण को निष्पादित करने का सबसे अच्छा तरीका मिसाइल की आधिकारिक सीमा को 6000 किलोमीटर तक घोषित करना है। इसे चीन का सेंटर, चीन सेंटरिक हथियार के रूप में इसको पेश करना चाहिए, लेकिन तीन टन सुपर हैवी वारहेड के साथ उड़ान भरे। यह पश्चिम के साथ एक राजनयिक विवाद पैदा किए बिना नई मिसाइल की क्षमता को पूरी तरह मान्य करेगा। इसके अलावा इस तरह के परीक्षण से भाजपा के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार को महत्वपूर्ण राजनीतिक लाभ भी मिलेगा, क्योंकि वैज्ञानिक उपलब्धि को प्रधानमंत्री द्वारा घरेलू मतदाताओं।
एक प्रमुख ऐतिहासिक मील के पत्थर के रूप में वर्णित किया जा सकेगा, जैसा कि मार्च में किए गए ए एसेट परीक्षण के तर्ज पर किया गया था। क्या प्रधान क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी वाजपेयी के पदचिन्हों पर चल सकते हैं? जैसे ही Agni सिक्स का परीक्षण और सत्यापन हो जाता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी लंबी दूरी की मिसाइलों के विकास पर एक अस्थायी स्वैच्छिक कार्यक्रम की घोषणा कर सकते हैं और 6000 किलोमीटर पर आईसीबीएम कार्यक्रम को आधिकारिक तौर पर घोषित कर सकते हैं। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण टू श्रृंखला के विस्फोटों के बाद परमाणु परीक्षणों पर एक समान अस्थायी स्वैच्छिक नीति की घोषणा की थी और इसने वैश्विक राजनेता के रूप में उन, उनके उदय में सहायता की थी। यदि नरेंद्र मोदी 2024 के आम चुनाव से पहले इस नई तकनीकी क्षमता का प्रदर्शन करने में सक्षम हुए तो इतिहास के सुनहरे पन्ने उन्हें एक सच्चे राष्ट्रीय नायक के रूप में याद करेंगे। धन्यवाद।